नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे इस चैनल में एड़वोकेट कृष्ण कुमार्त रेपाठेई उम्मेदे आप सभी लोग सपुषल होंगे और अपने-पने केस को अच्छे से हैंडल कर रहे होंगे दोस्तों आज का वीडियो एक साधायन सी इंफर्मेशन देने क दोस्तों क्या होता है कि कई वार जो यह फैमिली मेटर्स होते हैं तो इसमें आप लोग वकील करके रखते हैं अब आज हमारे पास एक ऐसा केस आया कि एक सक्स अपना केस लेकर हमारे पास आया था उसके उपर चार चार या पान साल से उसके उपर फैमिली मेटर्स केस चल यह वाइफ ने 125 CRPC लगा करता हुआ है डाइवोर्स भी लगा करता हुआ है और क्या किते हैं 498 भी लगा के रखा हुआ तो उसने पहले दूसरे वकील किये हुए थे कि एक वकील सहाब को उसने जब किया था उसने साहब को उसने प्रॉपर दे रहा था विक्ति बेचाना गरीब भरका ऊप्ति हें उसको NICK नहीं कह सकते हैं क है मतलब क्या सकते हैं लोवर मिडिल क्लास एक तो उससे क्या किya कि कि यहाँ था उसने अपक। उसके वकिल है कि सवा अट रहे थे वकिल साप को समय Griffin अब फीज भी इमानदारी से दे रहा था वो लेकिन क्या हुआ कि अचानक से क्या हुआ कि उसके उपर मैंटेंस ओडर हो गया ओवरॉल मैंटेंस जो स्टार्टिंग से लेके जब तक कॉडर हुआ तब तक की तारीक का जो मैंटेंस था एरियर बन गया वह दो धाई करवा दूंगा तुमारी वाइफ को दे दूंगा और उससे रसीद ले लूँगा तो उसने अपने वकील पर विश्वास किया परिणाम यह हुआ दोस्तों कि उसने अपने वकील सहाब को लगबग 30,000,000 यह सोचए वकील सहाब जो है उसकी वाइफ को पैसा दे देंगे लेकिन कहानी क्या हुई आप लोग समझ गए होंगे मैं ख्याल से अब तक कहानी ये हुई कि वकिल साहब ने पूरा पैसा रख लिया अपने पास और उसकी वाइफ को एक रुप्या नहीं दिया और बाद में जो केस था उसको एक्स पाइटी करवा लिया कर दिया और एक्स पाइटी पुरा केर डिसाइड हो गया और उसके बाद कोट ने इनका वारंट जारी कर दिया ये कहते हुए कि इनको आदेश दिया गया था कि ये डाही लाग रुपए अपनी वाइफ के अकाउंट में जमा करवाएं मगर इन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया है इन्होंने कोट की आवमानना करी है तो उस वक्ति का वारंट निकल गया और पुलिस उसके घर पे आ गई वो उसको जेल जाना पड़ा उसने फिर जेल से वापस आने के बाद पूरी इंक्वाइरी करी तो बानुपड़ा वकिल कर दिया कि दोस्तों क्या होता है कि आप लोग कोट में केस लड़ रहे हैं और हम है अकसर एक बात कहते हैं कि वकील पर विश्वास करें वकील पर अंद विश्वास ना करें कि अगर मैंट्र दे रहे हैं तो वकील को क्यों दे रहे हैं आप फुद कोट में रहकर रहकर मगर मच से दुष्मनी लेना तो आपका वकील आगे लोकर कह रहा है कि इतना पैसा देदो मैं तुम्हारी पत्नी को देदूँगा फोट से रसीद लेकर आ जाओंगा तो यह गलती क्यों करना क्योंकि ऐसी गलती एक समझदार व्यक्ति नहीं कर सकता है इन मेच्चोर जो लोग होते हैं अब परिपक्त वही लोग ऐसी गलती करते हैं वकील आपके केस लड़ा बहुत अच्छी बात है इस तरह ही गलतियां करना कि उस पर अंधा विस्वास कर लेना उसको पैसे देना वह आपकी मूर्खता का फायदा उठाता है कहावत सुनी होगी आपने की जब तक मूर्खों के पास धन है समझदार को खाने ही कमें नहीं तो अपनी मूर्खता को आप स्विकार करें ना कि आप एक यह वकील गलत है वकील गलत है मैं मान रहा हूं उस वक्ति को सजा भी मिलनी चाहिए मगर आप इतने कितने मूर्ख हैं कि इतना वड़ा माउंट आप उसको दे रहे हैं और वह बाद में पुरा पैसा खुद की जय में डाल रहा है मगर वह आपको कहीं से भी कोई सपोर्ट नहीं कर रहा है और फिर आप रोते गाते नया वकील आप अपना एक नया वक के लूडते हैं वकिल्डय कर लेते हैं लूभी आपको बिखूप अनाता है पिर आप कहते हैं है कि अब का वकील होता कि आप आको श्याव झार्ण नहीं है तो वकील तो आपको बैकुप बनाएंगी क्योंकि कई वकिल बे एक हैं हाफ दुनिया में अधे UP लोग अधितर ल जब वकलत में आप आएंगे तो वहां भी तो बुरे वकीलों की संखे ज्यादा ही मिलेगी आपको जब उनकी लपेटे में आएंगे तो आपको ठगेंगे अभी तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपनी फियस के अलावा उसको एक रुपिया ना दे मगर आप उस पर अंद वीडियों बनाके हम यहीं संदेज देना चाहरा था कि कोड के वह कभी सभी काम जो आप कर सकते हैं और आप और मेरे ख्याल से जो कहानी मैंने बताई है ह Diamantin इंडिया में बहुत से कर लोगों के साथ घट चुकी है यह को वैसा देना पैसा दिया था उन्हों जमानी किया तो फिर वकील साब करें साइस क्या प्रमाने इसने मुझे पैसा दिया था फिर कोई प्रूफ तो रहता नहीं है फिर जो पैसा वाइफ को देना था वकील साब खा गए तो इसका अर्थे लिगी कोड को आप से सिंपहती होगी सहान भूती होगी ऐसा किल बदल ये और साथ में जो पैसा आपको एरियर बबंदा है वो देना पड़ेगा नहीं देंगे तो आपको आपको चेल भी देगा तो सावधान रहे सतर्क रहे ऐसे गलती ना किया करें ये गलती समयधारी का प्रतिक नहीं है कई बार हमारे जो साथ के एड्वोकेट्स ह ये इतना बड़ा मुर्ख है जब ये ऐसी गलती कर रहा है तो इसको ऐसी पत्नी ही मिलेगी तो लोग इसे इस तरह की बाते भी करते हैं कि जब सर्य इस तरह ही गलती कर सकता है तो इसको अच्छी पत्नी तो मिलने से रही तो कई बात लगता है कि हाँ साथ ये बात भी सही ह कि आप अपने मूर्ख हैं तो आपकी पर्तिन नीवी तो आपको मूर्ख की बनाया होगा यह तो इस तरह की गलतियां ना करें ऐसी गलति नहीं करने चाहिए हाला कि कई लोग समझधार होते हैं कई क्लाइंट वह ऐसी गलति नहीं करते हैं लें कई ऐसे क्लाइंट होते हैं मुर्ग भी होते हैं तो हमारे वीडियो उन्हीं लवों के लिए ऐसी गलती ना करें वन्ना फिक आप ना घर के रहेंगे ना घाट के रहेंगे एक बड़ा माउंट आप वकिल को देते हैं वह बोलता में परतनी को तुम्हारी मेंटेनेंट चक्कर में एक सस्ता और तुच्चा वकील कर लेते हैं वह आपको इतना ब्योकूप बना देता है और कि आपके डियने में घुच जाता है कि वकील तो बहुत बुरा है और सब वकिल बुरे हैं तो अगर ऐसा है तो फिर इसका कोई सॉलूशन नहीं है हम सब्जी की दुगार म जर्नलाजेशन बना लें कि अरे टमाटर तो बूरी प्रजाती है सब्जी की तो टमाटर बुरा नहीं है आप आपको डिसीजन बुरा था अच्छी क्वालिटिक टमाटर भी तो आते हैं मार्केट में तो उसी तरीके से आप जो वकील चूज करें और वकील के साथ हम रहते समझ में आ जाता जिस तरीके से वकील बाते करता आप से विवहार करता है आप से फीस बगर्या कर लेंदेन करता है यह चीज एंधार कर देते हैं वकील उनको अच्छा टोपी पहनाता है तो यही बाते बताने हैं दोस्तों तो ऐसी गलती ना करें आप पर मेंटेंस बगरा का ओडर होता है या कुछ भी कोई चेक बाउंस का केस है केसा भी केस है उसका पैसा आप ही लिया या दिया करें अपने वकील के समार्जम से ना किया करें वरना आकरिम पच्टाना आपको तो में वीडियो हमारा जो है आपको पसंदाया होगा अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इसको लाइक करें इसको सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि यह जरूरी जैनकारियां जो हैं काफी लोगों तक पहुंस सकें तब अधिक में दोस्ते वाद बहुत